What ratio is the line joining P5,3 and Q-5,3 divided by the y-axis also find the coordinates of the point of intersection? ये ICSC के paper में 2020 में पूछा गया था question, है ना? अभी हम देखते हैं कि इस questions को कैसे solve कर रहा है? ये तीन marks का question आया था. अभी देखो आपके पास क्या है line joining? कौन सा? एक ये है line P and Q और peak दिया हुए आपको 5,3 and Q दिया हुए आपको minus 5,3. clear? अभी आपको बताना है ये divide कर रहा है y-axis के तरो. इसको divide किया जा रहा है y-axis के तरो. तो y-axis से अगर हम इसको divide कर रहे हैं तो ये point, intersection point हो जाएगा हमारा 0,y. समझ में आया क्या? अभी इसको हम कोई भी नाम दे सकते हैं. इसको suppose करिए आप L आपने लिख लिया, इस point of intersection को. आपको बताना है कि किस ratio में ये L, यानि ये y-axis इस line segment को या इस line को क्या कर रहा है? divide कर रहा है. सो assume कर लेंगे हम एक ratio, क्या assume करेंगे? एक ratio और वो ratio हो जाएगा अपना k is to 1. सो चलिए हम निकालते हैं k is to 1 पहले. ओके, सो हमारा L जो intersection point है, इसके लिए k is to 1 हमारा एक ratio है. सो अब हम apply करेंगे इसमें क्या? line segment formula. क्योंकि line segment formula होता है, जिसके थुरू हम point of intersection और ratio को हम deal करते हैं. है ना? सो point, line segment का formula क्या होता है? m x1 plus n m x2 plus n x1 upon m plus n, m y2 plus n y1 and upon m plus n. यह है आपका line segment का formula. अब इसमें हम value put करेंगे. यहां से. सो value में क्या है? यह अपना, आप लिख लिएगा question लगाते समें हमेशा. ओके? और यह x2 and this is the y2. ओके? And this is the m and this is the n. सो यहाँ पे value put करें. m x2. सो minus 5k. and plus 1 into x1. यह n into x1. सो यह हो जाएगा 5. and upon k plus 1. कॉमा m y2. सो k into 3. सो 3k. and plus 1 into 3. यह हो जाएगा. and upon k plus 1. इतना समझ में है गया? अब देखिए l जो pointer intersection यह दिया हुआ है. सो 0, y. सबसे important चीज यह है. कि यहाँ पे अगर यही question थोड़ा सा change कर दिया जाता. suppose करो divided by the y axis ना लिखकर divided by the x axis लिखा होता. तो फिर हम क्या करते? तो यहाँ पे x अपना क्या हो जाता? x और y अपना 0 हो जाता. है ना? सो x, यहाँ पे 0 लिखते. और यहाँ पर x, 0 होता. सारी चीजें same to same होंगी. लेकिन सिर्फ x यहाँ पर x हो जाएगा और y यहाँ पर 0 हो जाएगा. है ना? जब x axis डिवाइट करेगा. याद रहे हैं. अब देखिए यहाँ पे हम 0 के साथ इसको हम deal करेंगे. ऐसा इसलिए क्योंकि हमें एक variable चाहिए ताकि हम उसकी value निकाल सकें. और 0 के साथ जब हम deal करेंगे तो एक variable k आएगा अपना. चलिए, minus 5 k plus 5 upon k plus 1 equal to 0. y के साथ deal नहीं करेंगे. क्योंकि y के साथ deal करेंगे तो k और y दो variable. और दो variable एक equation से कभी नहीं निकल सकते हैं, है ना? तो यहाँ पे हम cross multiply करेंगे. तो इदर और y यहाँ, 1 यहाँ पे होता है तो इसका multiply कोई effect नहीं पड़ेगा. So, minus 5 k and plus 5 equal to 0 and minus 5 k equal to minus 5 minus minus cancel and k equal to 5 upon 5. and 5, 5 cancel, so k की value हो जाएगी. 5 upon 5 हाया, cancel किया, so k की value हो गई 1 upon 1. यानि अपना जो ratio था, k is to 1 का जो ratio है, वो हो गया 1 is to 1 का ratio. समझ मैं? यह 1 is to 1 का ratio पता चल गया, अब point of intersection बताना है. So, point of intersection में एक तो 0 है, दूसरा y है, है ना? तो 0 वाला तो हमने relate कर लिया, और 0 की जगह पे हमारा 0 ही आएगा. लेकिन y की value क्या होगी? तो y equal to हमारा यह होगा. है ना? y equal to क्या होगा? यह. 0 से यह, तो y से यह deal होगा. So, y equal to हम लिख लेंगे, 3k plus 3 upon k plus 1. Clear? अब k की value आप 1 यहाँ पर put कर लिजिए. So, y equal to हो जाएगा 3 into 1 plus 3 and upon 1 plus 1. और यह हो जाएगा 3 plus 3 and upon 2 and this is the 6 upon 2 and 3. Okay? So, y की value क्या होगी? 3. y की value क्या होगी अपनी? 3. Okay? अब अपना point of intersection क्या होगा? So, 0, y यही है. So, इसको हम लिख लेंगे 0, 3. समझ में आए क्या? और ध्यान दीजिए का आप लोग? कि divided by the x axis अगर होगा, तो यहाँ पर x, 0 हो जाएगा. x, 0. Okay?